North Delhi, NCR, UP, Punjab, West Bengal, Rajasthan, MP, Chandigarh और इंडिया के कई सारे राज्य जैसे कि राजस्थान, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, गुजरात जैसे शहरों में आई है क्रोमा में वैकेंसी। जी हाँ दोस्तों, स्वागत करती हूँ एक बार आपके अपने YouTube channel JOBNOW247.com पर, जहां मैं डेली बेसिस पर आप सभी के लिए लेकर के आती हूँ हंड्रेड परसेंट जेन्युइन नौकरी की जानकारी। तो गाइज आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर के आई हूँ एक बहुत ही खास जानकारी, एक ऐसी वैकेंसी की इंफॉर्मेशन जो कि टाटा क्रोमा में निकली है। जी हाँ दोस्तों, टाटा क्रोमा में कई सारी लोकेशन पे, कई सारी प्रोफाइल पर रीसेंट हायरिंग चल रही है। तो आज इस वीडियो में दोस्तों जानेंगे सारी डिटेल कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, क्या सैलरी पैकेज आपको दिया जा रहा है, कितनी यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगी गई है, सारी चीज़ें जो है दोस्तों जानेंगे आज इस वीडियो में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहूंगी, अगर आपने अभी तक हमारा YouTube channel JOBNOW247.com subscribe नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए एंड बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि गाइस ये मेरा वादा है आपसे, इस चैनल पर मैं आपको दूंगी हंड्रेड परसेंट जेन्युइन नौकरी की जानकारी सबसे पहले सबसे आसानी से। तो guys let's get started on my computer screen और जानते हैं क्रोमा में जो वैकेंसी आई है इनके बारे में प्रॉपर इंफॉर्मेशन। गाइस आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं कि आप सभी के सामने खुली है क्रोमा की वेबसाइट। जी हाँ दोस्तों, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है और ये इनका करियर पेज है और यहाँ पर आपको देखिए देख सकते हैं कि कितनी सारी vacancy, associate web store operation, customer service associate, cashier, customer service specialist, customer service specialist in different part of the country in India, associate trainee in Kolkata, customer service specialist, cashier in Bandra और भी कई सारी पोस्ट पर यहाँ पर रीसेंट हायरिंग जो है वो चल रही है। तो गाइज आज इस वीडियो में मैं आपको दूंगी पूरी जानकारी कि आप इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, क्या एज रिक्वायर्ड है, कौन-कौन सी भर्ती के लिए कौन सी जगह पर ये जो है अभी भर्तियां निकली हैं, क्या क्वालिफिकेशन, क्या सैलरी पैकेज आपको दिया जा रहा है, सारी चीज़ें हम जानेंगे दोस्तों आज इस वीडियो में। लेकिन एक चीज़ बताना चाहूँगी दोस्तों कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि मैं आपको बता दूँ कि ये जो चैनल है ना, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। इस चैनल पर हंड्रेड परसेंट वेरीफाइड नौकरी की इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगी और हमेशा देती रहूंगी। तो आप यहां पर चेकआउट कर सकते हैं कि गाइस सबसे पहली जो वैकेंसी है, देखिए टॉप पर जो आपको वैकेंसी दिख रही है ना, यानी कि यहां से जो आपको फर्स्ट वैकेंसी दिख रही है ना गाइस, ये लास्ट वैकेंसी है। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज बताती हूँ, देखिए वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा, क्योंकि अगर आप वीडियो अधूरी देखते हैं ना तो फिर रह जाते हैं अधूरी जानकारी के साथ, ठीक से अप्लाई नहीं करते, फिर आपके पास रिजल्ट नहीं आते, आप जो है बोलते हैं कि मुझे नौकरी नहीं मिली। तो गाइज आप यहाँ चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए जो फर्स्ट वैकेंसी है ना वो ये वाली नहीं है, वो फर्स्ट वैकेंसी ये है जो लास्ट में जो दी गई है ना, फर्स्ट वैकेंसी है। इसके बाद ये सेकंड वैकेंसी है जो रीसेंट जॉब वैकेंसी है। ऊपर की जो वैकेंसी है ये भी यहाँ पर भी अभी भी हायरिंग चल रही है, बट ये थोड़ी सी पुरानी वैकेंसी है। शायद ये वैकेंसी अभी भी इसके लिए रिक्रूटमेंट चल रही होगी या नहीं चल रही होगी, लेकिन ये जो नीचे आपको वैकेंसी दिख रही है लास्ट में हंड्रेड परसेंट यहाँ पर अभी ही जो है रिक्रूटमेंट चल रही है। तो आपको यहाँ से जो है स्टार्ट करना है। अब ये फर्स्ट वैकेंसी में मैं क्लिक कर देती हूँ जो कि आपकी क्लस्टर एच आर बी पी की वैकेंसी है, न्यू दिल्ली लोकेशन की वैकेंसी है। आप देख सकते हैं बेसिकली एच आर दिल्ली की लोकेशन की वैकेंसी है। ये देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो है पोस्टिंग डेट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आप देख सकते हैं तीन एक दो हज़ार बाईस के ही दिन यहाँ पर जो ये जॉब वैकेंसी है ये पोस्ट की गई है। फुल टाइम जॉब अपॉर्चुनिटी है और आप यहाँ पर जो है डायरेक्टली इस लिंक से अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज आप चेकआउट कर सकते हैं इस जॉब वैकेंसी के लिए और अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्लाई कैसे करना है दोस्तों, वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। अब इसके बाद सेकंड वैकेंसी देख लेते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों सेकंड वैकेंसी देख लेते हैं जो कि आपकी डिजिटल मर्चेंडाइजिंग मैनेजर की वैकेंसी है। ठीक है दोस्तों, जब मैं यहाँ क्लिक करूंगी फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपको साइड में ये जो वैकेंसी है वो देखने को मिल जाएगी। अब ये जो वैकेंसी है ये दो प्रोफाइल पर है, एक तो है आपकी मैनेजर इन डिजिटल मर्चेंडाइजिंग और दूसरी है manager in digital ad sales. दो में ही काम आपका डिफरेंट रहेगा। अगर आपके पास डिजिटल एड सेल्स का एक्सपीरियंस है तो आप उसमें अप्लाई कर दीजिए, अगर आपको डिजिटल मर्चेंडाइजिंग में एक्सपीरियंस है तो आप उसके लिए अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई कैसे करना है वीडियो के अंत में लास्ट में मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि सभी वैकेंसी के लिए जो प्रोसीजर है अप्लाई करने का वो सेम है। तो पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि कौन कौन सी वैकेंसी के लिए अभी प्रेजेंटली यानी कि 2022 में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये वाली वैकेंसी भी आपको जूम करके दिखा देती हूँ। उनतीस बारह दो हज़ार इक्कीस को ही आई है, रात के जो है नौ बजे नौ बज के तेरह मिनट पर यहाँ पर पोस्ट की गई है। तो फुल टाइम जॉब वैकेंसी है दोस्तों। लोकेशन आपकी जो होने वाली है ये बेसिकली मुंबई महाराष्ट्र की होने वाली है, जो कि यहाँ पर दिया गया है। अब इसके अलावा और भी कई सारी वैकेंसी है दोस्तों, जैसे कि आपकी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी associate catchment marketing, category manager, associate associate W S cluster trainee, customer service associate, साथ ही साथ कस्टमर सर्विस एसोसिएट, जो कि आपकी अलग अलग लोकेशंस की वैकेंसी है। तो आप यहाँ चेकआउट कर सकते हैं, आप इन पर क्लिक कर सकते हैं और देख सकते हैं क्या ये वैकेंसी अभी है या नहीं। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि ये आपके सामने यहाँ पर ओपन अप है, ये बीस बारह दो हज़ार इक्कीस को ही आई है। रीसेंट जॉब वैकेंसी है दोस्तों, सारी डिटेल्स यहाँ पर दी गई हैं, आप इसको देख सकते हैं। आपकी इंडिया की लोकेशन की वैकेंसी है, कुछ वैकेंसी आपकी यहाँ पर मुंबई महाराष्ट्र की है और कुछ जो है स्पेसिफिक लोकेशन जो है आपको बताई नहीं गई है। तो आप देख सकते हैं इस वैकेंसी में, अब जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एज आपकी इक्कीस साल से लेकर के 33 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। साथ ही साथ मिनिमम डिग्रीज की हाई स्कूल या फिर अगर आपने ग्रेजुएशन की है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अलावा दोस्तों फुल टाइम जॉब अपॉर्चुनिटी है ये और डायरेक्टली यहाँ पर आपको सारी चीज़ें जो हैं देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आपकी जो पर्सनैलिटी है वो अच्छी होनी चाहिए, आपकी इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी खासी होनी चाहिए। तो गाइज आप यहाँ चेकआउट कर सकते हैं, सारी डिटेल्स यहाँ पर दी गई हैं। इसके अलावा कई और सारी वैकेंसी है दोस्तों, जैसे कि कैशियर की ये वैकेंसी है, बांद्रा में निकली है, ये दसवें महीने में निकली थी, तो मे बी इस वैकेंसी में अभी जो है हायरिंग ना चल रही हो, बट इसके अलावा कई और सारी वैकेंसी है जिसके लिए आप तुरंत अप्लाई कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप यहाँ पर अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अप्लाई करना बहुत ही सिंपल है। इनमें से किसी भी वैकेंसी के लिए अप्लाई करने का सिर्फ एक ही प्रोसीजर है। आपको करना क्या है, अपनी मनचाही नौकरी पर क्लिक करना है। ठीक है फ्रेंड्स, जब आप अपनी मनचाही नौकरी के पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए साइड में इस तरीके की पूरी डिटेल्स खुल करके आ जाएंगी कि ये वैकेंसी कब पोस्ट की गई है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अप्लाई नाउ का बटन दिखेगा। ठीक है, जब आप अप्लाई नाउ के बटन पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपकी जो है ईमेल आईडी पूछी जाएगी। जब आप ईमेल आईडी अपनी टाइप करेंगे उसके बाद आपको नेक्स्ट जो है वो क्लिक करना होगा। जब नेक्स्ट क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपके पास एक लिंक खुल करके आएगा जो कि इसका अप्लाई लिंक होगा। जी हाँ दोस्तों, ये आपका डायरेक्टली इसका अप्लाई लिंक है। लिंक के थ्रू आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस फॉर्म को भरने के लिए, ये जो फॉर्म दिख रहा है ना लंबा चौड़ा, इस फॉर्म को आप घर बैठे भर सकते हैं। किसी तरीके की कोई फीस नहीं देनी, किसी तरीके के कोई चार्जेस आपको इस फॉर्म को भरने के लिए या इस इस नौकरी को पाने के लिए नहीं देने। तो आपको यहाँ पर करना क्या है, सबसे पहले आपको अपना लास्ट नेम लिखना है। तो मैं यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम लिखना है, यहाँ पर अपना टाइटल लिखना है। मैं यहाँ पर ये अपना टाइटल लिख लेती हूँ। यहाँ पर अपना मिडिल नेम अगर कोई है तो लिखना है। ईमेल एड्रेस आपको डालना है, जो कि मैं ऑलरेडी, अगर आपने पहले डाला है तो वो ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ आएगा। फिर इसके बाद आपको अपना एड्रेस, ईमेल एड्रेस दोबारा लिखना है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अपना फ़ोन नंबर डालना है, जो कि मैं हाइड कर देती हूँ। इसके बाद आपको अपना पेन नंबर डालना है। यहाँ पर आपको पेन जो है आइडेंटिफिकेशन के लिए डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालनी है, यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। इसके बाद अपनी नेशनैलिटी चूज़ करनी है, मैं इंडियन हूँ और यहाँ पर आधार नंबर आपको डालना है, नेशनल आईडी डालनी है। इशू ऑफ लास्ट डेट, यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड जो है वो निकाल करके लेकर के आना है और जो सारी डिटेल्स आधार कार्ड पर लिखी हुई हैं, एक्सपायरी डेट और इशू डेट, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर लिखनी है। देन इसके बाद आपको को अपना यहाँ पर एड्रेस डालना है। देन इसके बाद आपको यहाँ पर अपना एड्रेस डालना है। इसके बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है और अपना मैरिटल स्टेटस जो है वो सेलेक्ट करना है, अपना रीजन सेलेक्ट करना है और साथ ही साथ आपको date of marriage in case अगर आप मैरिड हैं तो आपको चूज़ करना है। साथ ही साथ इसके बाद यहाँ पर आपको हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालनी है कि आपने क्या किया है। तो मैं यहाँ पर अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन सेलेक्ट कर लेती हूँ। एक्सपीरियंस है अगर आपके पास तो यहाँ पर अगर आप एक्सपीरियंस है या फ्रेशर है तो वो सेलेक्ट कर लीजिए। अपॉर्चुनिटी आपको कैसे पता चली डायरेक्टली, तो आप यहाँ पर अपॉर्चुनिटी सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको डालना है क्या आपके पास कोई फिजिकली फिजिकली चैलेंज है, यानी कोई दिक्कत तो नहीं है, तो आप यहाँ पर नो कर दीजिए। इन केस अगर आपको है तो येस भी कर सकते हैं। Legal case history, any legal case तो नहीं चल रहा आपके ऊपर, यहाँ पर नो कर दीजिए। देन इसके बाद आपने कोई रिलेटिव आपका काम कर रहा है क्रोमा में तो मेरा नहीं कर रहा है तो मैं नो नो कर देती हूँ। तो यहाँ पर आपको फिर इसके बाद अपना एक्सपीरियंस ऐड करना है। एक्सपीरियंस ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको अपना रिज्यूमे जो है वो अपलोड करना है। तो गाइस ये बहुत सिंपल है, आप इस फॉर्म को खुद से भर सकते हैं, घर से भर सकते हैं, आपको किसी साइबर कैफ़े पे जाने की ज़रूरत नहीं है। घर पर बैठ कर के इस फॉर्म को भरिए और इस वैकेंसी के लिए डायरेक्टली अप्लाई कीजिए। आप फ्यूचर में भी कोई कुछ जॉब वैकेंसी ढूंढ रहे हैं तो यहाँ पर हर एक स्टेट के एचआर के मेल आईडी दिए गए हैं, आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं जो कि जिसका लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो चेकआउट कीजिएगा इस। और अगर आप इस जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन के लिंक को क्लिक करें और यहाँ पर अप्लाई करें।